जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि कैट गर्ल और निंग रोंग रोंग मरमेड वुमेन से लड़ रहे थे और मरमेड वुमेन ने कैट गर्ल को ट्रैप में फंसाकर निंग रोंग रोंग का सपोर्ट तोड़ दिया था और उसने कैट गर्ल को भी दूर फेंक दिया था। फिर निंग रोंग रोंग ने इल्यूजनरी विजडम बोन स्किल का यूज़ किया था और वहाँ स्पेस ऑफ़ इल्यूजन फैल गया था। निंग रोंग रोंग कैट गर्ल के पास आती है और उसे बताती है कि ये इल्यूजन कुछ देर तक ही यहाँ रहेगा। अब तुम्हें जल्दी से मरमेड वुमेन को हराना होगा। वही मरमेड वुमेन अपनी सिक्स स्पिरिट रिंग जिसका नाम सुनामी ऑफ़ फ्यूरी है, उसका यूज़ करती है और वहाँ अब तूफ़ान आ जाता है और उनका इल्यूजन रिलम हटने लगता है। वहाँ बहुत बड़ा साइक्लोन क्रिएट हो जाता है और निंग रोंग रोंग और कैट गर्ल उस साइक्लोन के अंदर फंस जाते हैं। टैंग शैंग इस साइक्लोन को पहचान जाता है और समझ जाता है कि इसके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल शॉक है। वो सभी को अपने अपने कान बंद करने को कहता है। उसके अंदर का ब्लू सिल्वर एम्परर ऑरा उसके अंदर का ब्लू सिल्वर एम्परर ऑरा उसकी बॉडी से क्लैश करने लगता है। वही साइक्लोन के अंदर निंग रोंग रोंग और कैट गर्ल बहुत बुरी तरह से फंसे हुए थे। निंग रोंग रोंग सोचती है और डिसाइड करती है कि वो जल्दी से कैट गर्ल को बूस्ट करेगी, क्योंकि बूस्ट कर पाने के बाद ही कैट गर्ल यहाँ से बाहर निकल पाएगी। वो ये सब सोच ही रही थी और मरमेड वुमेन उसकी इस सोच को सुन लेती है और समझ जाती है कि निंग रोंग रोंग अब क्या करने वाली है। निंग रोंग रोंग अब जल्दी से अपनी फिनिक्स ट्रू फॉर्म को एक्टिवेट करती है और आसपास चारों तरफ़ आग फैल जाती है और साइक्लोन पूरी तरह से खत्म हो जाता है। ये देखकर मरमेड वुमेन को काफ़ी बड़ा झटका लगता है, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि एक सपोर्ट ब्रांच के सोल मास्टर के पास फिनिक्स ब्रांच भी हो सकती है। कैट गर्ल नीचे आकर सबसे पहले निंग रोंग रोंग को फाइनल अटैक करने के लिए तैयार होने को कहती है। निंग रोंग रोंग अपने सिक्स सोल स्किल को एक्टिवेट करती है। अब जब मरमेड वुमेन निंग रोंग रोंग को उसकी सिक्स स्पिरिट रिंग एक्टिवेट करते हुए देखती है तो वो तुरंत निंग रोंग रोंग के पास उसे रोकने को भागती है। लेकिन तभी निंग रोंग रोंग कैट गर्ल को इशारा देती है और cat girl ghost shadow connection का यूज़ करके मरमेड वुमेन पर हर जगह से हमला कर देती है। मरमेड वुमेन फिर उसे डॉज करने लगती है और अब फिर cat girl neither slash technique का यूज़ करती है और उन पर फिर से अटैक करने जाती है। अब मरमेड वुमेन उसे डॉज करने लगती है और कैट गर्ल उस पर बार बार अटैक करने लगती है। वही मिस्टर दाई बताता है कि अगर कैट गर्ल का एक अटैक मरमेड वुमेन को लग जाएगा तो उसकी शैडो फिर मरमेड वुमेन पर कंटिन्यूस अटैक करती रहेगी और मरमेड वुमेन और ज़्यादा डॉज नहीं कर पाएगी। अब कोशिश करते करते कैट गर्ल का एक अटैक मरमेड वुमेन को लग जाता है और उसके पीछे पीछे उसकी सारी शैडोज भी मरमेड वुमेन पर अटैक करने में कामयाब हो जाती हैं और मरमेड वुमेन घायल होकर नीचे गिर जाती है। कैट गर्ल और निंग रोंग रोंग दोनों अब नीचे आते हैं और मरमेड वुमेन के आगे आकर खड़े हो जाते हैं। मरमेड वुमेन उनसे कहती है कि तुमने मुझसे झूठ बोला। निंग रोंग रोंग और कैट गर्ल एक दूसरे की तरफ़ देखकर स्माइल पास करती हैं और हमें यहाँ से पता चलता है कि ये सब इन दोनों का प्लान था। असल में इन्होंने इल्यूजन रिलियम के अंदर एक प्लान बनाया था। निंग रोंग रोंग ने ऑस्कर का मार्शल सोल को कॉपी करने वाला सॉसेज खा लिया था, जिस वजह से वो मोटू की मार्शल सोल कॉपी कर पाई थी। और फिर उन्होंने एक प्लान बनाया था कि किस वे में वो उसको हरा पाएँगे। उन्होंने प्लान बनाने के बाद डिसाइड किया था कि वो चलेंगी तो प्लान के अकॉर्डिंग ही, लेकिन मन में दूसरे दूसरे प्लान सोचेंगी। इससे मर्मेड वुमन पता नहीं लगा पाएगी और हमारे झूठे प्लान के अकॉर्डिंग वो हमसे बचने की कोशिश करेगी और यही हमारा प्लस पॉइंट होगा। मर्मेड वुमन अब हार गई थी और इसलिए अब वो अपनी हार स्वीकार कर लेती है। और फिर से आकाशवाणी होती है और निंग रोंग रोंग जो कि एक support branch tool soul master है, उसने अपना फिफ्थ टेस्ट पास कर लिया है। उसकी सोल पावर अब 78 हो गई है और उसकी स्पिरिट रिंग्स अब 1000 साल से इंक्रीज कर दी गई है। अब फिर कैट गर्ल की आकाशवाणी होती है और उसका भी ये एग्ज़ाम पूरा हो गया था। कैट गर्ल को ब्लैक लेवल टेस्ट मिला था और उसने अपने इस टेस्ट के पाँचों पड़ाव पूरे कर लिए हैं और उसे अब हाई शाइन आइलैंड के अंदर ब्लैक लेवल अथॉरिटी के अवार्ड से सम्मानित भी किया जाता है। कैट गर्ल की सोल पावर अब 80 लेवल पर पहुँच गई है और अब उसे गॉड लेवल स्पिरिट रिंग भी दी जाती है। वो ये पाकर बहुत ज़्यादा खुश है। मर्मेड वुमन कहती है कि तुम बहुत लकी हो, तुम्हारी सोल पावर अब नेक्स्ट लेवल पर पहुँच गई है और तुमने अब एक गॉड गिवन सोल रिंग भी मिली है। निंग रोंग रोंग कैट गर्ल को कांग्रेट्स कहती है और कहती है कि हमारे बीच तुम टैंग शैंग के बाद सबसे ज़्यादा सोल पावर की सोल मास्टर हो। वही मोटू अब मिस्टर दाई को चिढ़ाने लगता है क्योंकि कैट गर्ल ने अब मिस्टर दाई को भी पीछे छोड़ दिया था। मिस्टर दाई मोटू को पीछे हटाकर कहता है कि मैं तो बल्कि खुश हूँ कि मेरी वाइफ ने मुझे भी टैलेंट के मामले में हरा दिया है। वो कहता है कि अब मेरा भी एग्ज़ाम होगा और जब मैं अपना सिक्स टेस्ट पूरा कर लूँगा तो मुझे भी गॉड गिवन सोल रिंग मिल जाएगी। वहीं तांग शैंग अपनी बॉडी के अंदर कुछ स्ट्रेंज नोटिस करता है और उसे पता चलता है कि उसके अंदर की जियोन तियान स्ट्राइक की सेल्फ प्रोटेक्शन उसके अंदर के ब्लू सिल्वर एम्परर के ऑरा से लड़ने लगी है। उसे समझ नहीं आता कि उसके अंदर ये दो एनर्जी आपस में क्यों लड़ रही हैं। अब वो इसके बारे में सोचने लगता है, जिसके बाद ये पार्ट फिर खत्म हो जाता है।